हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। आज की वीडियो CTET परीक्षा के उन सभी कैंडिडेट के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है जिनका ये जो परीक्षा थी, CTET की परीक्षा, ये पोस्टपोन हो गई थी, जो कि पहले हमारी 16 और 17 दिसंबर को होने वाली थी और अब इनकी ये जो परीक्षा है ये यहाँ पे 17 जनवरी और 21 जनवरी को ये परीक्षा यहाँ पे हम लोगों की बताई जा रही है। अब देखिए, इस वीडियो को देखने के बाद जो आप लोगों के छोटे-छोटे डाउट हैं वो क्लियर हो जाएंगे और साथ ही साथ आप लोगों को 17 और 21 जनवरी को क्या चीज़ें पढ़ के जानी है ये मैं आपके साथ चर्चा करूंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करें। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे आप लोगों को जो आपके पेपर का शिफ्ट है इसको लेके ही यहाँ पे डाउट है। तो देखिए, जिनकी भी परीक्षा 17 जनवरी 2022 में होने वाली है, यानी कि जिनकी ये परीक्षा कल होने वाली है, उनका जो शिफ्ट 1 की परीक्षा होगी, शिफ्ट 1 में यहाँ पे पेपर 2 की परीक्षा होने वाली है। तो देखिए, वैसे तो आमतौर पर ये देखा जाता है कि शिफ्ट 1 जो होता है वो पेपर 1 का कंडक्ट होता है जो कि मॉर्निंग शिफ्ट में होता है, पर यहाँ पर जो हमारे सामने नया शेड्यूल आया है इससे हमें ये बताया गया है कि जो शिफ्ट 1 जो कि मॉर्निंग में होती है इसमें यहाँ पे पेपर 2 लिया जाएगा, जो कि सभी का यहाँ टेक्निकल इशू की वजह से पोस्टपोन कर दिया गया था। पर इसके बाद हम लोगों के सामने एक और नोटिस यहाँ पे जारी किया गया था जिसमें हमें शिफ्ट 2 के बारे में भी बताया गया था। शिफ्ट 2 जो है ये पेपर 1 के लिए यहाँ पे लिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों को चीज़ें समझनी है। देखिए ये जो पेपर 1 है ये आपका कुछ ऐसे कैंडिडेट थे जिनका इनकम्प्लीट या अनअटेम्प्ट रह गया था, यानी कि जिनकी परीक्षा पूरी नहीं हो पाई थी, तो उनके लिए दोबारा ये लिया जा रहा है। तो ये जो आपका पेपर 1 है ये सभी के लिए नहीं है, जिनकी परीक्षा सही से यहाँ पे संपूर्ण हो गई थी, कंप्लीट हो गई थी, उनका ये पेपर दोबारा नहीं लिया जाएगा। इसके अलावा भी अगर आप लोगों को डाउट है कि क्या हमारी परीक्षा दोबारा हो रही है, हमारा तो पेपर कंप्लीट हो गया था, इसके बाद भी क्या हमें दोबारा ये परीक्षा देनी होगी, तो आप CTET की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं और जहां एडमिट कार्ड का ऑप्शन है वहां पे आप एडमिट कार्ड के ऑप्शन में अपना वहां पे एप्लीकेशन नंबर डाल के देख सकते हैं। अगर आपका एडमिट कार्ड वहाँ पे शो हो रहा है, यानी कि 17 तारीख कल का शो हो रहा है, तो आपको ये परीक्षा दोबारा देनी होगी, अदरवाइज आपको ये परीक्षा दोबारा नहीं देनी। तो देखिए ये जो 17 जनवरी को ये परीक्षा हो रही है ये उन कैंडिडेट की हो रही है जिनका 16 दिसंबर को परीक्षा पोस्टपोन हुई थी और साथ ही साथ जिनकी ये परीक्षा कंप्लीट नहीं हो पाई थी। इसके अलावा अगर हम 21 तारीख की बात करें तो देखिए 21 तारीख को तो उन कैंडिडेट का पेपर होने वाला है जो कि 17 दिसंबर को दोनों ही पेपर, पेपर 1 और पेपर 2 दोनों ही टेक्निकल इशू की वजह से यहाँ पे पहले ही पोस्टपोन कर दिए गए थे। तो शिफ्ट 1 जो है वो पेपर 1 के लिए लिया जाएगा और शिफ्ट 2 जो है ये पेपर 2 के लिए लिया जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आपको डाउट होना नहीं चाहिए।
तो यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ क्लियर करनी है, सत्रह जनवरी को शिफ्ट वन हो रहा है पेपर टू का और शिफ्ट टू हो रहा है पेपर वन का, जबकि जो 21 जनवरी को जो पेपर है उसमें शिफ्ट वन जो है वो पेपर वन का ही है और शिफ्ट टू जो है वो पेपर टू का ही है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो देखिए आपको आखिरी टाइम में क्या-क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक अब पढ़ने हैं, जैसे कि कल ही परीक्षा है या फिर इक्कीस तारीख को परीक्षा है तो हमें क्या चीज़ें पढ़नी है। तो देखिए यहाँ पे एन ई पी जो हमारी न्यू एजुकेशन पॉलिसी है या फिर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, जिसे हम नई शिक्षा नीति के नाम से भी जानते हैं, इससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ये टॉपिक आप पढ़ लीजिए, चाहे आप मेरे चैनल की वीडियो से पढ़िए, चाहे आप कहीं से भी पढ़िए, इस टॉपिक को तैयार कर लीजिए। इसके अलावा एन सी एफ हो गया, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। साथ ही साथ पियाजे, कोलबर्ग और वाइगॉट्स्की, इसको तो आप छोड़ के जाइएगा मत, इससे तीन से चार क्वेश्चन आपके दोनों ही पेपर में, पेपर वन और पेपर टू दोनों ही आपके यहाँ पे फंस जाएंगे। ई वी एस में हमारे डांस फॉर्म से संबंधित, पेंटिंग से संबंधित क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जिससे रिलेटेड मैंने आप लोगों के लिए सेपरेट सेपरेट वीडियो बना दी है। आप वीडियो सेक्शन में जाएं, आपको ये वीडियो मिल जाएंगी। कुछ इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है जो हमें पैडागॉजी में पूछी जा रही है, जैसे कि B I C S, C A L P, इससे संबंधित एक सेपरेट मैंने वीडियो बनाई है जिसमें मैंने दस से बारह आपके फुल फॉर्म को कवर करने की कोशिश की है, जो कि आपके आए भी हैं, जो कि आपके आ भी सकते हैं। साथ ही साथ आप ई वी एस वगैरह जैसे आप रिवाइज़ कर रहे हैं वैसे आप रिवाइज़ करिए। इसके अलावा आपको रिवीजन किस तरीके से करना है, तो देखिए आप जहाँ से भी तैयारी कर रहे हैं, आप मैराथन क्लासेस आप लोगों ने लगा ली होंगी। अगर आपने मैराथन क्लासेस नहीं लगाई तो ज़्यादा बड़ी क्लासेस नहीं होती, आप अभी भी अपनी तैयारी कर सकते हैं। इसके अलावा आप क्या करिए, एग्ज़ाम एनालिसिस देख लीजिए किसी भी चैनल से। तो देखिए एग्ज़ाम एनालिसिस आप देखेंगे तो आपको पेपर का स्तर यहाँ पे पता चलेगा और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कीजिए। इस तरीके से आप लोगों की सत्रह और इक्कीस जनवरी को जो परीक्षा होने वाली है वो एक अच्छे खासे लेवल में हो जाएगी और आप लोगों को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है कि आपका पेपर पोस्टपोन हुआ था तो क्या पेपर टफ आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे बाकियों का पेपर आया उसी लेवल का एक मॉडरेट लेवल का पेपर आप लोगों का लिया जाएगा। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रही हो। इस वीडियो में इतना ही, और जो भी कैंडिडेट सत्रह और इक्कीस तारीख को पेपर देने जा रहे हैं, मेरी तरफ से ऑल द वेरी बेस्ट. अब मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.